जहां हम खड़े हैं वो दिल्ली के सबसे पुराने कुछ मंदिरों में से एक है। यह है पुरानी दिल्ली का Hanuman Mandir जहां हम खड़े हैं और यहाँ पर हमारे घुटनों से भी ऊपर पानी पहुंच चुका है। ये पानी कुछ घंटों पहले तक यहाँ कोई पानी नहीं था, सूखा था। 1-2 घंटे पहले तक भी पानी बहुत कम था, पर यमुना का पानी अब इस Hanuman Mandir में घुस चुका है। ये Hanuman Mandir प्राचीन है, हमेशा से यहाँ पर है और दिल्ली के सबसे पुराने मंदिरों में से एक आता है। आपको ये दिखा देते हैं कि पानी कितना अंदर घुस चुका है। अब ये सब पानी यमुना से आ रहा है। यमुना उस तरफ है, जहाँ आप वो बिल्डिंग देख रहे हैं वो संत परमानंद हॉस्पिटल है, उसके आगे यमुना बाज़ार है, उसके आगे यमुना है। तो कल तक यमुना बाज़ार तक यमुना का पानी पहुंचा था, वहाँ के घर डूब गए थे, पर अब पानी इस तरफ भी आ चुका है, रोड के इस तरफ पार करके भी पानी आ चुका है और यहाँ पर पूरा बाढ़ जैसा नजराना देखने को मिल रहा है, जो कभी सोचा नहीं था किसी ने कि दिल्ली में ऐसा होगा। और हमें लोग भी सब बता रहे हैं और हमें दिख भी रहा है कि ऐसा दिल्ली में कभी नहीं हुआ है। अब आम तौर पर जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ पर इतनी आसानी से चलना मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि आम तौर पर यहाँ पर वहाँ तक लाइन होती है, यहाँ तक भी लाइन होती है, जो लोग मंदिर में आते हैं उन सब की लाइन होती है, क्योंकि इतना प्राचीन मंदिर है ये, दोनों तरफ लाइनें होती हैं। पर अब ये मंदिर बंद है, पानी इतना भरा हुआ है, ये जो सारी प्रसाद की यहाँ दुकानें हैं, मिठाई की दुकानें हैं, कचौड़ियों की दुकानें हैं, जो भी खाने पीने की दुकानें हैं, सब बंद हैं, क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि दुकानों में भी पानी भर गया है। तो ये एक बड़ा पार्ट जो है दिल्ली का वो पूरा एक तरह से ठहर गया है, एक स्टैंड स्टिल पर आ गया है, क्योंकि सब चीज़ यहाँ बंद हो गई है। यहाँ दुकानें बंद हो गई हैं, यहाँ अस्पताल काम नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ मंदिर बंद हो गए हैं, जो बेघर लोग थे वो अब सड़क पे भी नहीं रह सकते क्योंकि सड़क पर पानी है। तो एक तरह से पूरी जो नॉर्मल ज़िंदगी थी वो तहस नहस हो चुकी है और लोगों के पास अब कोई जगह नहीं है जाने की। और जो लोग फंसे हुए हैं उनको NDRF निकाल रही है इधर ही ऑपोजिट साइड पर यमुना बाज़ार से। पर यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि ये जगह सड़क के उस पार यमुना है, पर यहाँ तक भी पानी आ गया है यमुना का, मेरे घुटनों तक अभी पानी है। और अनफॉर्चुनेटली ये पानी अभी और ज़्यादा बढ़ेगा क्योंकि हरियाणा से पानी अभी और ज़्यादा छोड़ा जा रहा है यमुना नदी में, तो इसलिए ये पानी और ज़्यादा बढ़ेगा। बहुत ही चिंतामयी सिचुएशन है, देखकर भी बहुत आश्चर्य होता है क्योंकि किसी ने ऐसा सोचा नहीं था कि दिल्ली में ऐसा कुछ देखने को मिलेगा, दिल्ली में ऐसी बाढ़ देखने को मिलेगी। और ये भी बता दूं कि ये पानी साफ़ पानी नहीं है, इसमें दुनिया भर का कचरा है, ये बाहर से पानी आ रहा है पूरा, इसमें नालों का पानी भी मिक्स्ड है क्योंकि यहाँ पर नाले भी होते हैं, तो सूएज वाटर, नालों का पानी, यमुना का पानी सब मिक्स होकर यहाँ आ रहा है। बहुत कचरा भी इसमें है, चूहे भी अभी हमने इसमें देखे थे। तो ये गंदा पानी है जो अब इस मंदिर में घुस रहा है, जो इस प्राचीन Hanuman Mandir में अब घुस रहा है, क्योंकि यमुना के बढ़ने की फ़िलहाल तो कोई अंतिम सीमा दिख नहीं रही है। कहना है सेंट्रल गवर्नमेंट का कि कुछ घंटों में शायद कुछ सुधार आए, शायद कुछ कम पानी आए, पर उसके बाद भी ग्राउंड पे असर दिखने में हमें कुछ टाइम लगेगा। नई दिल्ली में कैमरा पर्सन अशोक महाले के साथ Priyanshi Sharma, NDTV India के लिए।